बाउजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें अमबेटगाइड पीपल्स वोईज और पेल आइकन दबाए काह ये भी जाता था कि समाजवादी पार्टी की कार्य करता उस सममें हर मुद्दे को हाइलाइट कर देते दे साइध यही वो बज़त थी यानि संगर जिसे कह सकते आप यही वो बज़त थी कि मुलायन सिंग यादोब के समय पार्टी सिखर की बुलंदियों पर छूँ रही थी उसमें बेटे खुद मुखे मंत्री तो पीता भी राजे की इस बहार के अंदर की राज़िती के इर्दगिर्द दिखाई देने लगे थे लेकिन पिछले एक दसक से देखें तो समाजवादी पार्टी धरातल से गाइफ होती नजर आ रही है आप समाजवादी पार्टी की राजे सबा सांसत तक उसे का इस्तिफा दे देकर जो बरसेवंद नेता थे वो भी अब उसे छोड़ छोड़ कर जाने पर लगे में लेकिन समाजवादी पार्टी ने अपने ट्रेक को फिर से लाने के लिए एक बार फिर आपको बता देए कि संगर्श के रास्ते को अपना नेका ठाना है योगी सरकार के खिलाब प्रचिण गरे नौट नौट के साथ परकार के तमाम घटनाओं के विरोध में कानियों व्रबस्ता को कर समाजवादी पार्टी एक बार फिर सड़क पर होगी राश्ट्रिये केंड्रिये जो उनकी समाजवादी पार्टी की केमेटी है उसकी तरफ से आदेश दिये गए हैं कि 9 अगस्ट को आपको पूरे उत्रप्रदेश के अंदर तमाम जगों के उपर एवियम के खिलाब आंदोलन छेड़ना है ऐसे परकार अगर ऐसा होता है तो ये समाजवादी पार्टी के लिए काफे ज़्यादा सज़क होगा क्योंकि समाजवादी पार्टी को जमीन पर उतरना अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर समादवादी पार्टी ऐसा नहीं कर दिया है तो समादवादी पार्टी के लिए मुश्किले काफी खतरना होने वाली है आपको उतादे कि कई दिनों से उसके नेता भी उससे साथ साथ छोड़ कर जा रहे हैं क्योंकि नेता खुद ये तैत्वाद नहीं समझ पा रहे हैं कि क्या समादवादी पार्टी फिर से उबर पाएगी वहीं अकले श्यादों की चुपी भी कार्यकरताओं को सहन नहीं हो रही है मिलेगे किसे नई वीडियो नई अप्डेट के साथ तब तक आप से लेते विदा देश दुनिया की तमाम खबरे पाने के लिए आप हमारे वेबसाइट www.ta.maidcat people's voice को जोईन कर सकते हैं